प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की जय, मैया गौरा पार्वती की जय। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, मैं ये कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। आदि नहीं, आदि सुनने में शिव गुरु का अपमान होती है, पूरा सुनने में भगवान दया करते हैं, कृपा करते हैं, सुख शांति देते हैं, घर में संतान की वृद्धि होती है, खुशियाँ मिलती है। इसलिए घर कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, एक किसान थे, उनका दो बेटा थे। दो बेटा थे तो दोनों बेटा धीरे धीरे बड़े होने लगे। जो किसान थे दोनों बेटे का बराबर प्यार करते थे। धीरे धीरे समय बीतता गया, बड़ा बेटा का ब्याह कर दिए और बड़ी बहू आ गई घर में। घर की सारा काम करने लगी, खाना बनाने लगी, सारे परिवार को खुश रखने लगी। धीरे धीरे समय बीता और किसान छोटा बेटा के भी ब्याह कर दिए। जब छोटा बेटा के ब्याह कर दिए तो छोटी जो बहू आई किसान की, तो भगवान की भक्त थी, पूजा पाठ करती थी, चर्चा भजन करती थी। तो अपना ससुराल आई, किसान के घर आई दीदी, तो बेचारी सुबह उठी, हाथ में झाड़ू ली, झाड़ू लेकर पूरे घर के साफ सफाई करके और स्नान करके अपने सास को कहती है कि माँ जी बेल पत्र ला दीजिए, थोड़ा सा फूल ला दीजिए, पूजा का सामग्री कहाँ है, भगवान का मंदिर जाएंगे। सास कहती है कि अरे तू कैसी हो, नए नवेली हो, तू दुल्हन बन के आई हो, घूंघट में हो और भगवान के मंदिर जाएगी, लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे, मेरा अपमान करेंगे। नहीं नहीं, कोई मंदिर नहीं जाना है, मंदिर नहीं जाना है, कोई पूजा पाठ नहीं करना है, लोग देखने आएंगे मेरे घर, मुंह दिखाई का रस्म होगा, मुंह देखेंगे और मुंह देखने के बदले में कुछ ना कुछ देकर जाएंगे, और तू मंदिर जाएगी। अपने मन में कहती है कि हे भगवान, अब मैं क्या करूं, आपका सेवा कैसे करूं, पूजा कैसे करूं, मेरा सास तो ऐसे कर दिए। कोई बात नहीं, चार आठ दिन बीता, उसके बाद मैका गई, मैका में फिर से पूजा पाठ करने लगी। धीरे धीरे समय बीता, एक साल के बाद फिर से गौना हो गया और गौना हो जाने के बाद फिर से ससुराल आई। तो ससुराल आई तो अपने सास से बोली, माँ जी महादेव के मंदिर जाएंगे, मंदिर कहाँ है मुझे बता दीजिए। सास बोली फिर से वही हाल ला दी, तू मंदिर जाएगी? हाँ हम मंदिर जाएंगे। सास ने गुस्सा से बोली कि ठीक है जाओ मंदिर, तुम्हारा पति ही तुम्हें मंदिर बताएगा। उसका जो पति थे, अपना पति से पूछी कि हे स्वामीनाथ, मंदिर कहाँ है भगवान का, मुझे बता दीजिए। थोड़ी पल के लिए हम मंदिर जाएंगे, पूजा करके लौट जाएंगे। आप जितना समय में कहेंगे उतना समय में हम भोजन बना देंगे, लेकिन हम मंदिर अवश्य जाएंगे। वो शिष्या बहना के जो पति थे वो समझदार थे, किसान का बेटा बहुत ही समझदार थे। अपने पत्नी को साथ साथ लेकर गए मंदिर, बेलपत्र, फूल, पूजा का सामग्री सब कुछ ला दिए और भेजा दिए, मंदिर पहुंचा दिए। बेचारी शिष्या बहना जाकर मंदिर में पूजा की, पूजा पाठ करके घर आ गई। घर आ गई, धीरे धीरे समय बीतने लगा। छह महीना, एक साल, दो साल बीता, तीन साल बीता, चार साल बीता, उसका संतान नहीं हो रहा था। लोग उसका बांझी बांझी कहने लगे, अरे तू बांझ है, तुम्हारा कोई संतान नहीं है, तुम्हारा हाथ का पानी नहीं पिएंगे। दीदी उसका इलाज कोई नहीं करवा रहे थे कि हाँ क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है जो इसको संतान नहीं हो रहा है। लेकिन बांझन का सवाल लोग उठा दिए। सास जो थी, सास बोली कि तू बांझन हो और तू अलग होकर रहो। उसका जो गो-, गोतनी थी जेठानी, वो भी बोली कि नहीं, इसका छुआ यदि मेरा बच्चे पानी पिएगा तो मेरा बच्चे पर असर पड़ जाएगा, ये बांझन है। उसके पति अलग होकर रहने लगे और जाके बेचारी मंदिर जाती थी तो रोती थी। उसका पति बोले कि हे स्वामीनाथ, अपने पति से बोली, हे स्वामीनाथ मुझे बांझन कहते हैं, लोगों का ताना से हम तंग आ गए हैं, हमको लगता है अब प्राण हत दें। उसका पति कहने लगे, नहीं प्यारी, अरे जो भगवान का सच्चा भक्त होती है वो भगवान के हृदय में बसा के रखती है, भगवान उसे हर मन्नतें पूरा करते हैं, इसलिए तू प्राण क्यों देगी, प्राण नहीं दो, हम परदेश जाएंगे और परदेश जाकर रुपये कमा कर लाएंगे और उससे तुम्हारा इलाज करवाएंगे और तुम्हारा संतान होगा। दीदी बेचारी अपने पति को बाहर जाने के लिए बोली, उसके पति परदेश चले गए। अपना गांव में रह के शिष्या बहना दुखरा मजूरी किसान के बहू करने लगी और अपना जीवन व्यतीत करने लगी। धीरे धीरे समय बीतता गया, समय बीतता गया, चार छह महीने बीत गया तो सास और ननद घर से भी निकाल दी कि मेरा घर में नहीं रहो, बांझन का साया मेरा संतान पे पड़ेगा। उसका जो सास है वो बोलती है कि अरे मेरा बेटा आएगा तो उसका दूसरा विवाह कर देंगे, तू रह के क्या करेगी? एक गाय रहता तो मेरे घर दूध देती, बछड़े देती, गोबर भी देती, और तू रहकर क्या कर रही है? एक बच्चे का भी जन्म नहीं दी हो, मेरे घर से निकल जाओ। उसे मार पीट कर घर से निकाल दिए। रोते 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 बेचारी नदी के अरार धर के जा रही थी, नदी के अरार धर के जा रही थी। उसी रास्ते से उसका पति भी आ रहे थे। परदेश से छह महीना बीत चुका था। अपने पत्नी को देखकर कहने लगे, अरे प्यारी तू कहाँ जा रही हो? बेचारी कहती है कि हे पतिदेव जी, बस हम अपना आत्मा को तेजने जा रहे थे, प्राण को निकालने जा रहे थे और कुछ नहीं। उसके जो पति थे अपने सीने से पत्नी को लगा लिए और बोले कि क्या हुआ?
केहू तोर मरलन धानी, केहू गारिया बालाना, केहू गारिया बालाना, केहू तोहरा घरवा से निकाललन हो राम। सासु मोर मरलन सामी ननदो गारिया बालाना, ननदो गारिया बालाना, गोतनी मोरे घरवा से निकाललन हो राम। सासू जी के मरिया धानी मातू दोहराई हाय रे मातू दोहराई हाजी, ननदो के बतिया हृदन लगाई हो राम। गोतनी निकललन रामा तोहा रोके घर से, अरे तोहा रोके घर से हो, गोतनी के तनमा तो दे दिया हो राम।
चलहु का चलहु धानी आपा नोजे घरवा रे आपा नोजे घरवा हो, दोनों मिले रहा संग साथन हो राम।
दीदी पत्नी को बेचारा घर लाए और अपने माँ से बोले, माँ अरे ये तो कमा खा रही थी, अकेले रह रही थी माँ, क्यों इसे मारी, क्यों पीटी, बताओ क्या वो मारती थी? नहीं माँ ऐसा नहीं करना चाहिए। माँ बोली, बेटा हम नहीं कुछ नहीं जानते हैं, हम इसको नहीं मारे हैं बेटा, ये तो अच्छे से रह रही थी बेटा, कोई बात नहीं, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा माँ, अच्छा है जो कर रही हो जो। बेचारी रहने लगी। दो चार दिन बीता तो अपना पत्नी से गुरु भैया कहते हैं, शिष्या बहना के पति, कि अरे चलो डॉक्टर के पास ले चलते हैं तुमको। हाथ पकड़ के दोनों घर से बाहर हुए, थोड़ी दूर गए गांव से तो देखते हैं कि एक बूढ़ा बाबा जड़ी बूटी लेकर बैठे हुए हैं। कहते हैं कि कहाँ जा रहे हैं आप दोनों बच्चा? बूढ़ा बाबा दोनों गुरु भैया शिष्या बहना कहते हैं कि जा रहे हैं डॉक्टर के पास बाबा, मेरा कोई संतान नहीं है। बाबा बोले कि लो हम तुम्हें जड़ी देते हैं, इस जड़ी को पीस कर पी लेना और सात दिन लगातार पीना, सात दिन के बाद देखना आगे क्या होता है। बाबा पैसे ले लीजिए। नहीं हम पैसे नहीं लेंगे, जब तुम्हारा संतान होगा तब तुम मेरा पैसे दे देना। दोनों पति पत्नी लौट कर आए, जड़ी पीस कर पीने लगे। जब सात दिन हुआ तो पूरा हो गया। दोनों कहने लगे कि देखो सात दिन के बाद होता है क्या। एक दो महीना बीता तो बेचारी गुरु बहना बोली कि ए जी लगता है कि मैं माँ बनने वाली हूँ, आपका खुशियाँ आने वाला है, आप पिता बनने वाले हैं। जो गुरु भैया थे वो बोले कि चलो बड़ी खुशी के बात है, हमको बारिश आने वाला है घर में। धीरे धीरे समय बीतने लगा, नौवां महीना पूरा हो गया दीदी। और जब नौवां महीना पूरा हो गया तो नौवां महीना के बाद गुरु बहना के ओद्र से एक लड़का जन्म लिया। और जब लड़का जन्म लिया तो सास जो थी, सास तो अपना बहू में सट गई कि चलो मेरा बहू का बेटा हुआ, बांझन नाम छूट हो, छूट गया। सास का कलेजा तो एक बीता से दो बीता ऊंचा हो गया। और ननद जो थी, ननद भी नेग मांगने लगी, ननद भी अपने भौजाई की तरफ सट गई। लेकिन जो जेठानी थी, जेठानी तो जल भून गई और उसे लगने लगा कि हे भगवान मेरा देवरानी का लड़का हो गया, अब इसको हम कैसे मार दे, कैसे मारें। अब थन तनिक भी छूट पड़ती थी तो कभी बच्चा के मुख में नमक डाल देती थी, कभी मिर्ची का पाउडर डाल देती थी, कभी चुट्टी काट लेती थी, कभी चिमटा से दाग देती थी, कुछ ना कुछ करते रहती थी, लेकिन फिर भी बच्चा नहीं मरा, बच्चा नहीं मरा। दीदी एक दिन के बात है कि एक कटोरी में जहर घोर के और रख ली और इधर उधर ताक रही है कि बच्चा के कब मौका मिलेगा कि दो चम्मच मुख में डाल देंगे। ये बंझिनिया के लड़का हो गया है तो क्या बंझिनिया के हम रहने देंगे, पुत्र नहीं रहने देंगे। दीदी उसका जलस होने लगा कि इसका संतान नहीं होता तो सारा धन मेरा होता, इसको तो घर से निकाल ही देते। पार्वती मैया शंकर भगवान दोनों कैलाश पर्वत पर बैठे थे, चारों तरफ पार्वती निहार रहे थे। शंकर भगवान कहते हैं कि क्या बात है देवी, बड़ी इधर उधर ताक रहे हैं, क्या हुआ? कहते हैं कि क्या हुआ, देखिए पहले क्या हुआ। एक तो बेचारी को बांझ नाम पड़ गया, दूसरा में घर से निकाल दिया था, तीसरा में तो उसका जब संतान भी दिए हैं तो उसका रखवालिए कोई नहीं है। अब बताइए कि वो अकेली है, सब काम करने गया है, वो बच्चा जो है, बच्चा बिस्तर पे सोया है, उसका जो चाची है आस देख रही है कि कब ये जागेगी कि दो चम्मच इसको हम जहर पिला देंगे। तो बताइए वो जहरे पिला देगी, बच्चा मरिए जाएगा, तो काहे लगी उसको दिए हैं। शंकर भगवान बोले कि ऐसा, अच्छा ठीक है। शंकर भगवान तनी गो बच्चा बन के दीदी पाँच छह साल के लड़का के रूप में लंगटे उघारे वो बच्चा के पास जाके खड़ा हो गए। अब बच्चा के पास जाके खड़ा हो गए और उसके बाद उसको कहते हैं कि ए चाची, हमको बड़ी कस के भूख लगा है, हमको कुछ खाने में खाना दे दीजिए ना। अरे क्या खाना देंगे, कुछ नहीं है मेरे घर, कुछ नहीं है, कटोरिया में जो दूधवा लिए हूँ हमको पीने दीजिए ना आप। अरे तुम्हारा कोई माए बाप नहीं है, लंगटे उघारे इतना बड़ा हो गया है, हमको कोई नहीं है, हमको कोई नहीं है। वो जो कटोरी का दूध था दीदी, शंकर भगवान उठा के पी गए। अब तो वो दंगे रह गई कि अरे बाप रे, पता नहीं किसको बच्चा था, ये तो जहरवा उठा के पी गया। अरे बाप, ये बच्चा मर जाएगा, हे भगवान। अब वो दंग दंग रह गई है, थर थर कांप रही है कि बच्चा मर जाएगा, झट से वहां से भाग गई। अभी शंकर भगवान बच्चा में लटक गए, बच्चा के खिलाने लगे। बच्चा के माँ खेत पर से काम करके आई, लंगटे उघारे देख कर कहती कि अरे भाई आप कौन हैं? तो हमको कोई नहीं है चाची, हमको नहीं माई है नहीं बाप है, हमको कोई नहीं है, आप अपना घर में रखने देंगे, रहने देंगे? हाँ रह जाइए ना, मेरा बाबू कभी कोई खिलाने वाला नहीं है। अरे छोटा बच्चा, चलो मेरा दो बेटा रहेगा। आप बेचारी गुरु बहना जो थे ही शंकर भगवान के बेटा बेटा कह के करने बुलाने लगी और बेटा कह के पुकारने लगी और बेटा मान के रखने लगी अपना घर में। अब तो दीदी ये जो जेठनिया थी, जेठनिया बड़ी कोशिश की बच्चा को मारने को लिए, कभी सांप ला के दे देती, कभी बिच्छुक ला के दे देती, कभी बिरनी ला के दे देती, लेकिन वो बच्चा नहीं मरा, बच्चा नहीं मरा दीदी। धीरे धीरे समय बीतता गया, समय बीतते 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 बच्चा छह साल सात साल के हो गया। बच्चा छह सात साल के हो गया दीदी, तो कुआं से लोग पानी लाते थे। जो गुरु बहना के जेठनिया थी वो पानी लाने गई, तो बचवा के बोली कि अरे बाबू चलो ना, हम पानी लाने जा रहे हैं, चलो बेटा हमको साथ है। बच्चा छोटा था दीदी, चाची चाची कहते अपने चाची के साथ बच्चा चल गया। आप पल देखते ही है कि चलो पानी लेने आए हैं, मौका देख रही है कि कब कुआं पर से सब हटता है। भगवान भोलेनाथ तो अंतर्यामी थे दीदी, भगवान महादेव तो अंतर्यामी थे। अब क्या की कि पलका दे, समय देख के मौका देख के सब कोई हट गए, तो बच्चा के उठा के कुआं में डाल दी, बच्चा के उठा के कुआं में डाल दी। लेकिन महादेव उसी के रक्षा के लिए तो उसके घर में थे पुत्र बन के। महादेव कुआं में पहला ही से खड़ा है, महादेव पहले ही से कुआं में खड़ा है और बच्चा के अपना लोक लिए, बच्चा के गोद में ले ले हैं और बच्चा के कुआं में डाल के दीदी, और जब दस मिनट हुआ तो चिल्लाने लगी कि अरे बाप रे बाप, हमको गोतिनिया के बचवा कुआं में गिर गया, अरे बाप रे कितना बड़ा हमको पर कलंक लगेगा, कितना बड़ा कलंक लगेगा, हे भगवान मेरा गोतिनिया के बचवा तो कुआं में गिर गया, हमको पर कलंक लगेगा। दीदी गांव वाला लोग जुटे तो देखते हैं कि वो जो उनका घर में रह रहे थे तो उनका तो दस बारह साल हो गया था, छः सात साल के ही बच्चा हो गया, दस बारह साल के बारह साल के वो हो गए, महादेव जी का उम्र हो गया। वो बच्चा के लेके कुआं के बाहर खड़ा है गोद में। अरे आप बोले कि बच्चा कुआं में गिर गया, तो बच्चा के तो ई लेकर खड़ी है। कहते हैं कि अरे बचवा बाबू कुआं में गिर गया था ना, तो इसका मम्मी तो घरे नहीं है ना, तो हम कूद के निकाल लिए। अरे कूद के निकाल लिए, ये तो चचनिया दंग रह गई कि बचवा तो बच गया। धीरे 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 समय बीतने लगा और फिर से इंतजार करती है कि अरे कुआं में कुआं में गिर गई, गिर बिग दिए तैयो नहीं मरा, अब क्या करें। दीदी एक दिन बेचारी अपना घर में चर्चा रखी, एक दिन जो गुरु बहना थी अपना घर में चर्चा रखी और चर्चा रखी तो सब के बुलावा दी, अपना जेठनियों के बुलावा दी, टोला मोहल्ला के सब के बुलावा दी, सबको बुलावा दी। अपना बेटा जो एक ही बेटा रह गया दीदी, अपना बेटा को बोला कि देखो बेटा दूर मत जाना है, आज हम घर में चर्चा करवा रहे हैं, नारियल फोड़ने का समय में जरूर आना। दीदी ये जो जेठनिया थी बोली कि आज बड़ा बढ़िया मौका है, ये चर्चा करवाएगी, देखते हैं इसका पूजा पाठ कहाँ रहता है। दीदी ये क्या की कि वो बच्चा के गोड़ हाथ बांध के खटिया में लगा के, खटिया पर सुला के और खटिया में गोड़ हाथ बांध के उनका उसका मुंह में कपड़ा लपेट दी। और ये जो महादेव जी थे, महादेव जी फूल पतई लावे में व्यस्त थे, बेटा बन के रहिए रहे थे, फूल पतई लावे में व्यस्त थे, लेकिन वो तो देख ही रहे थे कि होता है क्या आगे आगे। अभी सोचती है कि जब उधर उसका नारियल फोड़े का समय आएगा तो काट कूट के बोरिया में बंद करके और घर ही में गड्ढा खत के इसको भर देंगे, तब तो इसका बेटा मर ही जाएगा। दीदी उधर बेचारी चर्चा उर्चा करवाई, जब नारियल फोड़ने का समय हुआ है तो वहां पर विराजमान है वो जेठानी जो है विराजमान है, लेकिन यहाँ बच्चा के इसको अपना कमरा में बांध करके रखी है। महादेव जी इसका घर में आके बच्चा के खोल के और पहले ही से वहां खड़ी कैले हैं। बच्चा कर रहा है माँ नारियल किधर है, लाओ फोड़ देते हैं माँ। आरती होते ही बच्चा पट पट जोड़े नारियल फोड़ दिया। चचनिया जो है दंग रह गई, ये होता है क्या, कितनों कोशिश करते हैं, इसको जहर दिए तैयो नहीं मरा, इसको इतना किए तैयो नहीं मरा, इसको से पूछेंगे कि है कौन, बचवा के मारते हैं तो मरता काहे नहीं है, कोई तो कारण होगा, कुछ तो जरूर होगा, आखिर क्या बात है जो बचवा मरता है नहीं और मरने नहीं देता है। एक दिन का बात है दीदी कि बड़ी प्रेम से महादेव जी के वो जो चचनिया थी वो बुलाई, वो उसको से नाम पूछते थे लोग कि आपको नाम क्या चीज है, आपको नाम क्या है, तो कहते थे हमको नाम मतवाला है। तो उनको सब पुकारते थे मतवलवा मतवलवा कहते थे, अरे मतवलवा तुम्हारा नाम क्या है, ए मतवाला तुम्हारा नाम क्या है, ऐसे तुम कौन हो, क्या खाए हो। उसका जो बेचारी रखी थी वो भी मतवाले कह के पुकारती थी, कहते भगवान अपना नामे मतवाला बताए थे। तो बोली कि ए मतवाला ए मतवाला हिया सुनो। गई, क्या कहते हैं, बताओ सच्चे मन से कि तू कौन हो, और नहीं तो आज काट देंगे तुमको। कौन है, हम एगो बालक हैं, हमको माए बाप कोई नहीं है, तो हमको पेट भर जाता है, भोजन मिल जाता है, इतना ही बहुत ज्यादा है, आप क्या पूछना चाहते हैं। कहते हैं कि बोली जेठनिया कि यदि तू नहीं बताएगा तो आज हम तुमको काट देंगे। बोले कि इतना जानने के लिए क्या जरूरी है, तो हम इसीलिए जानना चाहते हैं कि जब हमको जेठानी देवरानी के पेट में बच्चा था तब भी उसको मारने का कोशिश किए, लेकिन वो मरी नहीं, बच्चा भी नहीं मरा। जब जन्म लिया जहिया से हम मारने के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आज तक नहीं मरा है। बोलो तू कौन हो, तुम बचाते हो? वो भगवान तो थे मतवाला, सच बता दो। बोला नहीं, हम नहीं बचाते, हमको तो अपने पेट का ठिकाना नहीं है। दीदी जब तेगा लेके तैयार हुई जेठनिया भगवान भोलेनाथ पर, तो भगवान विराट रूप में प्रकट हो गए, जिनका गला में इतना मोटा मोटा गोहमन सांप गरजने लगा, पूरा वहां चिल्लाने लगा गोहमन सांप।
हथवा में ले ले शिव गुरु तिरछुल मारुआ से रुन झुन बाजे तेरा छुलडा मरुआ हो रामा से रुन झुन बाजे तेरा छुलडा मरुआ हो राम। गलवा में गरजे शिव गुरु गहमाना सपवा से सपवा ना रूपवा दे खावे हो राम से सपवा ना रूपवा दे खावे हो राम। मथवा बिराजे शिव गुरु बड़े बड़े जाटावा से जाटावा से झरकाए पनिया हो राम से जटावा से झरकाए पनिया हो राम। कमरा बिराजे शिव गुरु मिर्गा के छालावा से छालावा पर आसना बे राजय हो लाल से छालावा पर आसना बे राजय हो लाल से। लागी झूमी गेलन गौआ केरा लोगवा हो लाल से झूमी गेलन टोला से पा रोसिन हो राम से। गरजाता दौड़ला भगले जेठानिया से हमारा के जनमा कोई बा चादा हो राम से हमारा के जनमा कोई बा चादा हो राम।
दीदी जब भगवान अपना रूप में आए तो जेठनिया जो थी दौड़ते गरजते गांव में टोला पड़ोसिन में भागी कि बाप रे मेरा कोई जान बचा दो, आज मेरा जान नहीं बचेगा, आज मेरा जान नहीं बचेगा। सब लोग पूरा दौड़े कि क्या हुआ क्या हुआ, अरे बाप रे कोई तो बचा लो मेरा जान। अरे हुआ क्या, सब कोई कहने लगे भाई क्या हुआ। तो जिसको हम समझते थे कि इसका बिना माए बाप का है, उसको तो गलवा में इतना मोटा मोटा सांप है, बाप रे, उसका हाथ में तिरछुल डमरू है। सब लोग देखने के लिए उसके घर पहुंच गए। दीदी शंकर भगवान तो वहां विराजमान सोए थे।
सब लोग देखने के लिए उसका जो देवरनिया थी वो भी पहुंच गई कि हमको गोतिनिया के घरवा में क्या है। गागना में डिड़वार देल था दीदी, तो एक तरफ छोटकी एक तरफ बड़की रहती थी। अब जब छोटकी के बच्चा जो हुआ था तो उस समय सास ननद उसी के तरफ चल गए थे कि भाई इसका छोटा बच्चा है तो इसको नहीं देखेंगे तो कौन देखेगा। सब लोग जुट गए, कहते कि अरे भगवान स्वयं महादेव यहाँ दर्शन दे दिए। अरे भाई आप तो सच्चे भगवान का भक्ति लगता है करते हैं मन ही मन। नहीं नहीं नहीं, हम कोई भक्ति कोई पूजा पाठ नहीं करते हैं। बाप रे, ये हमको मारने के लिए आया है, इस सर्प से डसवाने के लिए आया है। अब शंकर भगवान जो है हा हा के हंस रहे हैं, ठठा के हंस रहे हैं। सब लोग करे हंसे जा रहे हैं, भगवान हंसे जा रहे हैं, उनका हंसी रुक ही नहीं रहा है। ये जो बेचारी सच्चे भक्ति करती थी, जो देवरनिया थी, सच्चे भक्ति थी, जाके भगवान के चरण में लिपट के कहती महादेव जी आपका दर्शन पाकर तो हम धन हो गए। महादेव हम जब से जन्म लिए थे, जब से होश संभाले थे, आपको पूजा पाठ करते थे, आज भी पूजा पाठ कर रहे हैं। भगवान महादेव आप दर्शन दिए, इससे ज्यादा क्या हो सकता है। हे भगवान बस मेरा जीवन में खुशियां ही खुशियां दीजिए और मेरा सुहागन रहने का आशीर्वाद दीजिए, और जब हम मेरा मृत्यु हो तो हम स्वर्ग सिधारें। भगवान कह दिए एन मस्तु। भगवान दीदी सबके सामने वही बालक का रूप में आ गए, वही बालक के रूप में आ गए। सबको ही कहते हैं कि अरे ऐसे कैसे हुआ, भगवान भोलेनाथ तुम्हारे घर रह रहे थे एक मतवाला नाम से, ऐसे कैसे हुआ? भगवान जब बच्चा रूपी धारण किए दीदी, वो जो भगवान थे वो तो 18 साल 20 साल के हो गए, उनके ही रहते रहते 12-13 साल हो गया था। कहने लगे कि देखिए जब शिष्या पर विपत आता है, कोई आफत आता है, तो स्वयं हम खड़ा हो जाते हैं कि, और मेरा भी जो शिष्या थी वो संकट में थी और उसका संकट के उबारने के लिए हम यहाँ प्रकट हुए थे। एक मतवाला नाम से हम इसके घर में रह रहे थे। इसका जो जेठानी थी, इसका बच्चे को बड़ा कोशिश की मारने को लिए, बच्चे को काटना चाहिए, बच्चे को जहर दे दी, बच्चे को कुआं में डाल दी, लेकिन सब जगह पर हम इसको प्राण को बचाए। हर जगह पर पल पल में वो मारना चाहती थी, लेकिन उसको हम मरने नहीं दिए, क्योंकि भगवान जो है उसका आयु पूरा नहीं किए हैं, उसका तो हजारों वर्ष का आयु है, तो उसका मृत्यु कैसे हो जाता, इसीलिए हम उसको मरने नहीं दिए। सारी लोग भगवान के नमन किए, प्रणाम किए, अपने सर झुका के, मस्तक झुका के कहने लगे, हे भगवान, जैसे इस शिष्या बहना के पुत्र पर, जैसे इस शिष्या बहना पर आप दया बरसाए, कृपा किए, स्वयं आकर इसको पालनहार बने, पालन पोषण किए, गोद में खिलाए, उसी तरह सब पे अपना कृपा बरसा के रखिए महादेव। महादेव सबके सामने हाथ उठाए और हाथ उठा के बोले कि देखो, जो मेरा सच्चे भक्त है, सच्चे मन से मुझे पुकारता है, उसको कभी हम दूर नहीं करते हैं, उसको हर आश्रय को हम पूरा करते हैं। और ये शिष्या जो थी मेरा सच्चा भक्त थी और सच्चे हृदय से मुझे पुकारी, इसीलिए हम इसका रक्षा किए। सारा लोग पूरा संकोच में था, कितने लोग खुश भी थे। जो जेठानी थी वो हाथ जोड़ के बोली, हे भगवान, हे महादेव, हम नहीं जानते थे कि आप कनकन में बास लेते हैं, आप इसके पर इतना विराजमान रहेंगे, मुझे क्षमा कर दीजिए। भगवान बोले, क्षमा तो हम सबको करते हैं, पापी को भी और पुण्य को भी, सब मेरे ही ऊपर है, लेकिन क्षमा तभी करेंगे जब क्षमा के लायक बनेगी। आज से बोलो कि कभी किसी के साथ गलत नहीं करेंगे। जो जेठानी थी वो बोली कि बाबा, आज के बाद हम किसी के साथ गलत नहीं करेंगे, अपने देवरानी को हम एक बहन के बराबर मानेंगे, इसका पुत्र को अपना पुत्र से ज्यादा प्यार देंगे। भगवान बोले, एन मस्तु। जो भोलेनाथ थे दीदी, जिसके घर रहे थे, उससे कहते हैं, माता हम जा रहे हैं, हम तुम्हारे पास बारह बरस रहे तुम्हारा पुत्र के रक्षा के लिए। वो बेचारी शिष्या बहना कहती है कि हे भगवान, आप मुझे माता कह के नहीं पुकारिए। कहते हैं हम पुत्र बन के रहे तो माता ही कहेंगे, तू नहीं जानती थी तो मुझे डांटी बोली सब कुछ की, लेकिन मैं तुम्हें कभी अपने माता से कम प्यार नहीं दिया। जो शिष्या बहना थी भगवान के चरण छुई, भगवान अदृश्य हो गए। और जो शिष्या बहना के बेटा थी हजारों वर्ष जीवित रही। उसका जो जेठानी थी उस समय से कभी भी अपने पुत्र से कम प्यार नहीं दी। गांव वालों जो थे शिष्या बहना से मिलकर सब कोई ज्ञान लिए, सब कोई चर्चा भजन करने लगे। सब उसे कहने लगे कि ये भगवान की भक्ति करती थी तो हम लोग इसे कहते थे कि आ बड़ा भगवान की पुजारी है, लेकिन भगवान के पूजा में जो शक्ति है, जो शक्ति कहीं पर नहीं। सचमुच में भगवान भोले दानी और दानी महादानी है, तीन लोक के रखने वाले रक्षक हैं। तो प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की जय। गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरा वीडियो का लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल का सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं, जो कि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए और आप मेरा वीडियो को सुन सके। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय शिव गुरु जरूर लिखें। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव।